जब भी हम लोगों को टीवी परचेज करनी होती है, वॉशिंग मशीन परचेज करनी होती है या कोई भी इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट परचेज करना होता है और हमारे पास जब पैसे नहीं होते हैं तो हमारे पास एक ही ऑप्शन होता है फाइनेंसिंग का। और जब हम फाइनेंसिंग की बात करते हैं तो यहाँ पर बजाज फाइनेंस का ऑप्शन सबसे पहले आता है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ बजाज फाइनेंस के emi card के बारे में। आखिर bajaj emi card के फीचर्स क्या क्या होते हैं, बेनिफिट्स क्या क्या होते हैं, आपको अप्लाई करना है नहीं करना है और कौन कौन से वो हिडन चार्जेस हैं जो आपको बजाज के लोन लेने पर लगते हैं, हर एक चीज के बारे में बताने वाला हूँ आज के इस वीडियो में। तो हमेशा की तरह आज का वीडियो भी इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो आज के इस वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस वीडियो को लाइक करो और इस चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि स्टॉक मार्केट इन्वेस्टमेंट्स और पर्सनल फाइनेंस से जुड़ी बहुत सारी चीजें आपके साथ शेयर करता हूं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना तो बनता है। तो सबसे पहले जानते हैं कि आखिर bajaj emi card है क्या। जैसे कि हम लोग मार्केट में अलग अलग तरीके के क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई करते हैं, उसी तरीके से अगर हम लोगों को फाइनेंसिंग की जरूरत पड़ती है तो हमारी फाइनेंसिंग की जो रिक्वायरमेंट है उसे फुलफिल करने के लिए हमारे पास बजाज के emi card का होना बहुत जरूरी है। बजाज फिनसर्व का जो emi card है वो आपको वर्चुअल फॉर्म में मिलता है, जहां पर आप उसे मोबाइल में एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ पर जैसे आप क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई करते हैं, सिमिलरली आपको इस कार्ड के लिए भी अप्लाई करना होता है। सबसे पहले आपको आपका नाम फिल करना है, आपका डेट ऑफ बर्थ फिल करना है, आपके कॉन्टैक्ट डिटेल्स को फिल करनी है। उसके बाद आपका क्रेडिट स्कोर फेच किया जाएगा और क्रेडिट स्कोर के बेसिस पर आपको एक लिमिट दी जाएगी। चलो मान लेते हैं कि अगर आपका क्रेडिट स्कोर अच्छा है तो आपको यहाँ पर तीन लाख रुपए तक की भी लिमिट मिल सकती है। अगर आपका क्रेडिट स्कोर थोड़ा सा कम अच्छा है तो आपको एक लाख या पचास हजार तक की लिमिट मिल सकती है। जैसे कि आप क्रेडिट कार्ड की लिमिट का इस्तेमाल कर सकते हैं कहीं पर भी शॉपिंग करने के लिए, उसी तरीके से आप बजाज के emi card का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। अगर आप कहीं पर शॉपिंग करने जा रहे हैं, आपके पास उतने पैसे नहीं है, आप फाइनेंसिंग करवाना चाहते हैं, तो यहाँ पर फाइनेंसिंग करवाने के लिए इस कार्ड का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। और इस कार्ड का इस्तेमाल करने पर आपको एडिशनल केवाईसी करने की जरूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि आपके पास बजाज का emi card है तो आपको इस emi card के अगेंस्ट में जो आपके इंस्टॉलमेंट्स हैं, आपके जो लोन है वो ग्रांट किया जाता है। लेट्स से अगर आपके बजाज फिनसर्व के emi card की लिमिट एक लाख रुपए की आई है तो यहाँ पर आप मैक्सिमम एक लाख रुपए तक की शॉपिंग कर सकते हैं। बेसिक सादा होप करता हूँ कि अभी तक की वीडियो में आपको ये तो क्लियर हो चुका होगा कि बजाज के emi card का इस्तेमाल कैसे करते हैं और कहां कहां पर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अगर आप बजाज के emi card का इस्तेमाल करते हैं तो इसकी वजह से क्या बेनिफिट्स होते हैं इसके बारे में भी जान लेते हैं। जैसे कि मैंने आपको बता दिया है कि जब आप लोन लेने के लिए जाते हैं किसी भी इक्विपमेंट के लिए, तब यहाँ पर आपको एडिशनल केवाईसी करने की जरूरत नहीं पड़ती है। और सेकंड इंपॉर्टेंट चीज यह है कि अगर आप लोन लेने जा रहे हैं तो यहाँ पर आपके पास एक श्योरिटी होती है कि आप एक सर्टेन अमाउंट तक परचेज कर सकते हैं, यहाँ पर फाइनेंसिंग करवा सकते हैं एक सर्टेन अमाउंट की। क्योंकि अगर आपके पास बजाज का emi card नहीं होगा और मार्केट में कोई आप प्रोडक्ट को बाय करने जाएंगे तो काफी बार यहाँ पर ऐसा होता है कि आप जिस प्रोडक्ट को बाय करना चाहते हैं उस प्रोडक्ट के लिए ईएमआई या लोन का ऑप्शन नहीं हो पाता है। तो bajaj emi card का इस्तेमाल करके आप इन सारी चीजों को अवॉइड कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप bajaj emi card पर जो फाइनेंसिंग करवाते हैं वो आपको कंपैरेटिवली कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पर पड़ती है। और अगर आपके पास बजाज फिनसर्व का कार्ड होता है तो बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स होते हैं जहां पर आपको नो कॉस्ट ईएमआई भी अवेलेबल होती है। इसका मतलब यह है कि अगर आप कोई पचास हजार की शॉपिंग कर रहे हैं तो पचास हजार की शॉपिंग के लिए आपको पचास हजार ही पे करने हैं, वो भी इंस्टॉलमेंट्स में। अच्छी बात है ना, bajaj emi card में आप लोगों को बहुत सारे ऑफर्स मिलते हैं। लेकिन जब भी आप बजाज फिनसर्व के emi card पर कोई लोन लेते हैं या कोई प्रोडक्ट परचेज करते हैं तो आपको हमेशा ही ध्यान रखना है कि जब भी आप ये प्रोडक्ट परचेज करते हैं तो आपको इनकी इंस्टॉलमेंट्स को बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। आपने अकाउंट की ईएमआई कट होने के लिए जिस अकाउंट को लिंक किया है वहां पर ईएमआई के टाइम पर सफिशिएंट बैलेंस होने चाहिए।
मैं तो आपको पर्सनली रिकमेंड करूंगा कि आपको एक दो दिन पहले ही उतना बैलेंस मेंटेन करना है, ताकि अगर आपकी ईएमआई आए तो यहाँ पर ईएमआई के आने की वजह से कोई प्रॉब्लम क्रिएट ना हो। और बजाज फिनसर्व के बहुत सारे ऐसे केसेस में देखा गया है जहां पर अगर आपकी ईएमआई बाउंस हो जाती है तो बजाज फिनसर्व आपके पास एक अमाउंट चार्ज करता है और इस अमाउंट का चार्ज होता है चार सौ पचास रुपए का। और वहीं पर अगर मैं बैंक्स की बात करूं, जिस बैंक के साथ आप लोगों ने मैंडेट लिंक किया था वो बैंक भी आपके पास से बहुत सारा चार्ज करता है, क्योंकि अगर आपकी ईएमआई एक बार मिस हो जाती है तो, तो ऐसे केसेस में बजाज फाइनेंस अपने इंस्टॉलमेंट के अमाउंट को रिकवर करने के लिए आपके अकाउंट में तीन बार इंस्टॉलमेंट को चेक करता है। मतलब आपके अकाउंट में तीन बार ईएमआई हिट होती है और अगर आप लोगों ने अकाउंट में तीन दिन तक सफिशिएंट बैलेंस नहीं रखा तब भी यहाँ पर आपको बहुत सारे चार्जेस देने पड़ेंगे। और सबसे खास बात तो यह है कि जितने बार आपके अकाउंट में ईएमआई हिट होगी और आपके बैंक अकाउंट में सफिशिएंट बैलेंस नहीं होगा तो यहाँ पर आपको मल्टीपल बाउंसिंग चार्जेस पे करने पड़ेंगे। मार्केट में से बहुत सारे बैंक्स हैं जहां पर इस तरीके के इंस्टॉलमेंट के मिस होने पर आपसे फाइव नाइनटी रुपीज तक के चार्जेस लिए जाते हैं। अगर एक बार इंस्टॉलमेंट मिस हो गई तो फाइव नाइनटी रुपीज और दो बार अगर आपकी इंस्टॉलमेंट मिस हो गई तो यहाँ पर आपको फाइव नाइनटी रुपीज और देने पड़ेंगे और तीन बार ऐसा होता है तो और भी ज्यादा देने पड़ेंगे। और अगर आप लोगों ने अपने लोन की ईएमआई का पेमेंट ऑनलाइन भी किया होगा तब भी आपको ये फाइन्स पे करने पड़ेंगे। तो जब भी आप बजाज फिनसर्व के साथ लोन लेते हैं तो हमेशा ही ये इंश्योर करना है कि आपके जो लोन का इंस्टॉलमेंट है वो टाइम पर पे किया गया हो और इसी के साथ साथ यहाँ पर अगर आप टाइम पर लोन पे करेंगे तो आपको किसी भी तरीके की प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन क्या आपको बजाज फिनसर्व के emi card के लिए अप्लाई करना चाहिए, इसके बारे में भी जान लेते हैं। देखो, अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड है और आपके बैंक अकाउंट के बेसिस पर आपको कहीं पर लोन मिल रहा है तो मैं आपको पर्सनली ये रिकमेंड करूंगा कि आपको बजाज ईएमआई का कार्ड नहीं रखना है। लेकिन अगर आपके पास कोई क्रेडिट कार्ड नहीं है और आपको कोई बैंक भी लोन सैंक्शन नहीं कर रहा है आपके प्रोडक्ट्स को बाय करने के लिए, तो ऐसे केस में अगर आप बजाज फिनसर्व के emi card को लेते हैं तो यहाँ पर आपके लिए बहुत ही ज्यादा बेनिफिशियल होने वाला है। और अगर आप बजाज फिनसर्व के emi card को ले रहे हैं तो आपको हमेशा ही याद रखना है, अगर आप एक साल में बजाज ईएमआई के कार्ड का इस्तेमाल करते हैं तो यहाँ पर कोई फी देने की जरूरत नहीं पड़ती है। लेकिन अगर आप लोग एक साल तक इस अकाउंट को यूज नहीं करते हैं तब यहाँ पर आपको वन सेवेंटी सेवन रुपीज के एनुअल चार्जेस पे करने पड़ेंगे, जो कि काफी नॉमिनल है। तो आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं और होप करता हूं कि आज की वीडियो का कंटेंट आपको वैल्यूएबल लगा होगा। अगर आपने आज के इस वीडियो से कुछ नया सीखा है तो इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, इसी के साथ साथ अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करो। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ, एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए signing off, happy investing and good bye.